दें, भारत और पाकिस्तान के बीच दिलचस्प मुकाबला जारी है। पाकिस्तान की टीम 191 रन बनाकर खेल रही है। भारत पाकिस्तान महामुकाबले से जुड़ी इस वक्त की ये सबसे बड़ी खबर, पाकिस्तान की टीम 191 रन बनाकर आउट हो चुकी है। तो महामुकाबला लगातार जारी है। फैंस के दिलों की धड़कनें बढ़ी हुई हैं। सुबह से ही लोग टीवी के सामने डटे हुए थे और लगातार जिस तरीके से भारत की ओर से गेंदबाजी की गई, छक्के छुड़ा दिए गए पाकिस्तान के क्रिकेटर्स के। और इसके साथ साथ आपको अपडेट बताते चलें, पाकिस्तान की टीम 191 रन बनाकर आउट हो चुकी है। अब world cup में जीत के लिए भारत को पाकिस्तान को हराने के लिए 192 रन की दरकार है और निश्चित तौर पर अब ये लक्ष्य भारत के लिए बड़ा ही आसान नजर आ रहा है, क्योंकि भारत के पास धुरंधर हैं, कई ऐसे बल्लेबाज हैं जो चौके और छक्कों की बरसात करते हैं। rohit sharma हो, viral kohli हो, चाहे शुभमन गिल जिनकी वापसी हो चुकी है, अब वो भी चौके और छक्कों की बारिश करेंगे। कुछ ही समय में फिर से मैच की शुरुआत होगी और उसके बाद बल्लेबाजी के लिए भारतीय टीम मैदान में उतरेगी। बड़ा ही रोचक मुकाबला होने वाला है। जब भारतीय टीम मैदान में उतरेगी तो किस तरीके से शानदार प्रदर्शन भारतीय बल्लेबाज दिखाते हैं, अब ये देखना होगा, क्योंकि गेंदबाजों ने अपना काम कर दिया है। शानदार गेंदबाजी इस बार भारत की ओर से की गई। पंड्या ने भी जबरदस्त गेंदबाजी की, कई विकेट चटके और इसके साथ ही महज 191 रन पर पाकिस्तान की टीम आउट हो चुकी है। अब बारी है भारत की। जब भारत पिच पर उतरेगा तो निश्चित तौर पर कमाल दिखाएगा, क्योंकि इससे पहले भी जो दो मैच भारत ने खेले हैं उसमें भी बल्लेबाजी में भारत ने शानदार प्रदर्शन किया है। ऐसे में अब भारत के लिए प्लस पॉइंट यहां पर नजर आ रहा है और अब जीत से कुछ ही समय, कुछ ही कदम की दूरी पर भारत की टीम है। जीतेगा तो इंडिया ही, अब ये साफ होता हुआ भी नजर आ रहा है, क्योंकि महज 191 रन बनाकर पाकिस्तान की टीम आउट हो चुकी है। अब भारत को जीत के लिए सिर्फ और सिर्फ महज 192 रन ही बनाने होंगे। तो रोचक मुकाबला world cup 2023 भारत पाकिस्तान का मैच और इससे जुड़ी ये बड़ी खबर और सबसे बड़ा अपडेट इस वक्त आपको बता रहे हैं। महामुकाबला अभी भी जारी है और आपको बताते चले कि टॉस जीतने के बाद भारत ने गेंदबाजी का फैसला किया था और गेंदबाजी बेहद शानदार रही भारत की। अब बल्लेबाजी के लिए टीम मैदान में उतरेगी। 192 रन बनाकर भारत की टीम को जीत मिल जाएगी। और न्यूज रूम से सहयोगी श्रुति हमारे साथ जुड़ चुकी हैं। श्रुति, सिर्फ और सिर्फ 192 रन, यानी कि जीत दूर नहीं है अब।
बिल्कुल, और आपको बता दें इस वक्त की सबसे बड़ी खबर, world cup से रिलेटेड सबसे बड़ी खबर आपको बता रहे हैं कि पाकिस्तान और इंडिया के मैच में इंडिया ने आखिरकार पाकिस्तान को पीछे छोड़ दिया और आगे निकलते हुए।